हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं kabita और आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं बनाने जा रही हूं chicken dum biryani. इसके पहले chicken dum biryani की रेसिपी ऑलरेडी मेरे चैनल पे है, लेकिन उसमें मैंने biryani पॉट में बनाया है जिसमें डो से पॉट को सील करना पड़ता है, तो वो प्रोसेस थोड़ा सा लंबा है, तो इसलिए मैंने आज की ये जो dum biryani है वो pressure cooker में बनाई है, जिससे कि हमारा समय भी बचेगा और थोड़ा ईजी भी है। तो आप इस pressure cooker वाली dum biryani की रेसिपी को जरूर ट्राई करें और हमेशा की तरह अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगेगी तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए आज इस biryani की रेसिपी को शुरू करते हैं।
Chicken dum biryani बनाने के लिए मैंने लिया है 500 ग्राम chicken. इसे मैंने पहले से वॉश करके रखा है। चावल मैंने लिया है 300 ग्राम। अगर हम ग्लास से मेज़र करें तो सवा ग्लास चावल है इस ग्लास से, और यहाँ पे मैंने बासमती चावल यूज़ किया है। 12 लहसुन घिसा हुआ लिया है मैंने, 3 इंच अदरक घिसा हुआ लिया है। दही हम लेंगे 350 ग्राम। यहाँ पे मैंने 6 बड़े चम्मच घी लिया है। तेल हमें चाहिए 4 बड़े चम्मच। तला हुआ प्याज मैंने लिया है यहाँ पे एक बाउल। 4 बड़े प्याज को बारीक काट के उसे तल लिया है मैंने, और इसे बनाने की विधि आप मेरे youtube channel पे देख सकते हैं। आधा कप कटा हुआ धनिया पत्ता लिया है मैंने, इसे धो के रखा है। आधा कप पुदीने का पत्ता लिया है मैंने, इसे भी काट ले और धो ले। यहाँ पे मैंने थोड़े से सूखे मसाले यानी 2 दालचीनी, 2 सूखे लाल मिर्च और 2 से 3 तेज़पत्ता लिया है मैंने। मैंने यहाँ पे आधी छोटी चम्मच फूड कलर यूज़ किया है, ये ऑप्शनल है। थोड़ा सा केसर लेंगे, इसे मैंने पहले से दूध में भिगो के रखा है। मसालों में हम लेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, 1 छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक तिहाई छोटा चम्मच जीरा पाउडर, एक तिहाई छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक तिहाई छोटा चम्मच चिकन मसाला पाउडर। शाही biryani मसाला हम लेंगे 3 छोटे चम्मच, ये रेडीमेड मार्केट में मिलता है। नमक लेंगे स्वाद के अनुसार। सबसे पहले हम chicken को मैरिनेट करेंगे, तो उसके लिए हम इसमें दही डाल देंगे, फिर ये घिसा हुआ या फिर अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दें, थोड़ा सा पुदीना पत्ता डाल देंगे, थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल दें। फिर हम इसमें थोड़ा सा तला हुआ प्याज डाल देंगे। अब हम इसमें बाकी के सारे मसाले डालेंगे, तो हल्दी पाउडर डाल दें, लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, चिकन मसाला पाउडर। फिर हम इसमें ये biryani मसाला पाउडर डालेंगे।
इसके बाद हम इसमें एक बड़ा चम्मच घी डालेंगे। बस अब हम इसे मिक्स कर देंगे। मैंने इसमें नमक नहीं डाला है। नमक डालने से दही जो है वो पानी छोड़ने लगता है और ये जो बैटर है वो गीला हो जाएगा। तो नमक हम बाद में यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैंने chicken में मसालों को अच्छी तरह मिक्स कर दिया है। अब हम इसे आधे घंटा के लिए ढक के रख देंगे मैरिनेशन के लिए। तो आप इसे फ्रिज में रखें या फिर फ्रिज के बाहर। तो मैंने इसे ढक दिया और आधे घंटा के लिए मैं इसे फ्रिज में रख दे रही हूँ। तो जब तक chicken मैरिनेट होता है तब तक हम राइस बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक पतीले में दो लीटर के करीब पानी चढ़ाया है। गैस को ऑन कर दें और इसे हम हाई फ्लेम पे ढक के उबलने के लिए छोड़ देंगे। तो गैस का फ्लेम हाई रखें और ये राइस जितनी देर में उबलेगा हम इस चावल को धो के रख लेते हैं। तो यहाँ पे पानी उबलना शुरू हो गया है, ये देखिए, और चावल को मैंने धो के रखा है तो इसे डाल दे पानी में। और ये चावल डाल दिया मैंने। फिर हम इसमें एक बड़ा चम्मच घी डाल देंगे और एक तिहाई छोटा चम्मच नमक डाल दें। मिला दें इसे। चावल डालने के बाद हम इसे हाई फ्लेम पे ही छोड़ देंगे जब तक पानी उबलना शुरू ना हो जाए फिर से। और यहाँ पे पानी उबलना शुरू हो गया है तो गैस का फ्लेम मीडियम कर दें और इसे हम आधा पकाएँगे, मतलब चावल जो है वो 50 या 60 परसेंट पकना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं। इसे पकने में टोटल चार से पाँच मिनट लगेंगे। और यहाँ पे ये देखिए, एक बार चेक करते हैं तो ये चावल टूट रहा है। बस इसे ज़्यादा हमें नहीं पकाना है। तो हम क्या करेंगे, गैस को ऑफ़ कर देंगे और इस चावल को हम तुरंत ही ड्रेन कर लेंगे, मतलब पानी निकाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने एक स्टेनर लिया और इसे छान लें। चावल ज़्यादा नहीं पकना चाहिए, इसलिए इस प्रोसेस को फास्ट करें। फिर इसे थोड़ा सा टैप कर दें ताकि इसमें का एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। और इस चावल को या तो ऐसे रखें या फिर पंखे के नीचे थाली में फैला के रखें। तो इसे अलग रख देंगे और चलते हैं अगले प्रोसेस में। आधे घंटा बाद मैंने chicken को फ्रिज से निकाल लिया है। ये देखिए, ये हमारा chicken जो है वो मैरिनेट हो चुका है। तो अब हम इसमें नमक डालेंगे। आप चाहें तो नमक बाद में chicken को पकाते वक्त भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे नमक डाल दिया है। ध्यान रहे, नमक हमने राइस में भी डाला था। तो नमक को हम अच्छे से मिला देंगे chicken में। और यहाँ पे मैंने इसे मिला दिया है। ये देखिए, अब हम चलते हैं अगले प्रोसेस में। तो गैस ऑन करके हम एक pressure cooker पैन चढ़ाएँगे। पैन को गर्म होने दें अच्छे से। फिर हम इसमें तेल डालेंगे। गैस का फ्लेम मैंने मीडियम रखा है यहाँ पे। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा, हम इसमें ये तेज़पत्ता, सूखे लाल मिर्च और ये दालचीनी डाल देंगे। इन्हें हम कुछ सेकंड्स के लिए मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। इसके बाद हम क्या करेंगे, गैस का फ्लेम कम कर देंगे क्योंकि हमें इसमें chicken डालना है। तो chicken में हमने दही डाला है, इसलिए गैस का फ्लेम कम रखें और इस chicken को इस तेल में डाल देंगे।
मिला दें इसे अच्छे से। जैसे ही chicken तेल में अच्छे से मिक्स हो जाए, गैस का फ्लेम मीडियम कर दे और उसके बाद हम इसे मीडियम फ्लेम पे पकाएँगे। तो यहाँ पे मैंने मिला दिया इसे अच्छे से। अब हम इसे ढक के पाँच से सात मिनट तक पकाएँगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखा है मैंने और सीटी न लगाए, बस ऐसे ढक के छोड़ दे। पाँच सात मिनट बाद मैंने पैन का ढक्कन हटाया, इसे हम एक बार मिक्स करेंगे। chicken को टोटल हमें दस से बारह मिनट ही पकाना है। तो यहाँ पे इसे मैंने एक बार मिक्स कर दिया ताकि ये जले नहीं। वापस पैन को कवर करके हम इसे पाँच से छः मिनट तक और पकाएँगे। और यहाँ पे टोटल दस से ग्यारह मिनट हो चुके हैं। और यहाँ पे ये chicken आधे से ज़्यादा पक चुका है। आप चाहें तो यहाँ पे एक तिहाई कप पानी डाल सकते हैं अगर आपका मसाला बहुत ज़्यादा सूख गया है तो, लेकिन इसमें ग्रेवी अच्छी खासी है। तो अब हम क्या करेंगे, गैस को ऑफ कर देंगे और इसकी लेयरिंग करेंगे। तो अब इस pressure cooker पैन में थोड़ा सा Fried Onion डालें। इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे थोड़ा सा कटा हुआ धनिया पत्ता डालेंगे, थोड़ा सा पुदीना पत्ता डालेंगे। फिर हम इसमें एक चम्मच घी डालेंगे और इसके ऊपर हम राइस डालेंगे। तो आधा या फिर सेवेंटी परसेंट राइस यहाँ पे डालें। biryani की लेयरिंग करते वक्त आप गैस को ऑफ कर दें, नहीं तो लो फ्लेम पे करके फिर इसे करें। अगर आप गैस का फ्लेम लो रखे हैं तो इस प्रोसेस को बहुत ही फास्ट करें। फिर इसके ऊपर हम ये केसर डाल देंगे और फिर वापस इसके ऊपर हम ये तला हुआ प्याज डालेंगे और फिर वापस ये धनिया पत्ता, पुदीना पत्ता और इसके ऊपर हम एक चम्मच घी डालेंगे। फिर लास्ट में ये बचा हुआ राइस डाल दें। मैंने यहाँ पे दो लेयर की है biryani की। राइस को अच्छे से स्प्रेड किया और वापस ये बचा हुआ जो प्याज है वो डाल देंगे। फिर इसके ऊपर हम ये फूड कलर डाल देंगे, ये ऑप्शनल है। तो यहाँ पे इसे ऐसे स्प्रेड कर दें और लास्ट में हम इसमें ये बचा हुआ केसर वाला दूध डाल देंगे और फिर ये बचा हुआ पुदीना पत्ता, धनिया पत्ता और यहाँ पे हमारी लेयरिंग जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। तब हम pressure cooker को बंद करेंगे और इसे लो मीडियम फ्लेम पे एक सीटी आने तक पकाएँगे। ये देखिए, गैस का फ्लेम लो मीडियम कर दें और एक सीटी से ज़्यादा नहीं पकाएँ। बहुत ही ध्यान रखिए इस बात को। जैसे ही पहला सीटी आएगा, सीटी को प्रेस कर दें और गैस को ऑफ कर दें।
तो यहाँ पे ये सीटी आई, प्रेस करें इसे और गैस को ऑफ़ कर दें। अब हम तुरंत इसकी सीटी निकाल देंगे, मतलब इसके भीतर जो भी प्रेशर है वो तुरंत ही निकाल दें, नहीं तो chicken जो है वो नीचे से जल जाएगा। तो यहाँ पे pressure cooker के भीतर का सारा प्रेशर निकाल दिया मैंने। अब हम इसे तुरंत ही खोलेंगे, तो बहुत ही ध्यान रखें। और ये हमारी biryani जो है वो तैयार हो गई है। तो हम इसे तीन चार मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि इसके भीतर जो स्टीम है वो निकल जाए। तो इसे ऐसे ही छोड़ दें। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो biryani है वो रेडी हो चुकी है। तो हम एक बार इसे चेक कर लेते हैं। तो ये एकदम नीचे से भी अच्छे से पका है और इसकी राइस जो है वो भी एकदम परफेक्ट बनी है, ये देखिए। तो अब हम इस biryani को सर्व करने के लिए एक सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं। और यहाँ पे ये biryani की जो राइस है वो बहुत ही कलरफुल दिख रही है, chicken भी अच्छे से पका है। आप इस chicken dum biryani को अपने मनपसंद के सैलन या फिर रायते के साथ सर्व करें। अगर आज की ये biryani की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
मुझे उम्मीद है कि आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। बाकी इन दोनों रेसिपी के लिए इन दोनों लिंक्स पे क्लिक करें।